आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू के नेतृत्व में 21 विपक्षी दल एक बार फिर 50 परसेंट ईवीएम-वीवीपैट मिलान को लेकर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। रविवार को विपक्षी दलों ने इस मुद्दे को लेकर बैठक भी की। चंद्रबाबू नायडू ने शनिवार को मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा से मुलाकात की थी। उन्होंने कहा था कि इक्कीस विपक्षी दलों की मांग है कि 50 परसेंट ईवीएम-वीवीपैट का मिलान किया जाए। विपक्ष इस मुद्दे को लेकर पूरे देश में अभियान चलाएगा। congress नेता अभिषेक सिंघवी ने कहा कि विपक्षी दल इस मामले को लेकर फिर से सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। कोर्ट से आग्रह किया जाएगा कि चुनाव आयोग हर विधानसभा में कम से कम 50 परसेंट मतों का ईवीएम-वीवीपैट से मिलान करे। विपक्षी ईवीएम के मुद्दे को लेकर पूरे देश में अभियान चलाएगा। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयोग को ईवीएम और वीवीपैट के मिलान का दायरा बढ़ाने के लिए कहा था। कोर्ट ने आयोग को निर्देश दिया था कि लोकसभा सीट के अंतर्गत आने वाली सभी विधानसभाओं के पांच बूथों पर ईवीएम और वीवीपैट का मिलान किया जाए। इससे पहले हर विधानसभा के एक पोलिंग बूथ पर ही पर्चियों का मिलान होता था। इस व्यवस्था के खिलाफ 21 विपक्षी दलों ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। चीफ जस्टिस रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली बेंच विपक्षी पार्टियों की 50 परसेंट पर्चियों के मिलान की मांग पर सहमत नहीं हुई थी। बेंच ने कहा था कि इसके लिए बड़ी संख्या में लोगों की जरूरत पड़ेगी, बुनियादी ढांचे को देखते हुए ये मुमकिन नहीं लगता। इससे पहले सुनवाई के दौरान चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोर्ट में कहा था कि वीवीपैट स्लिप गिनने का मौजूदा तरीका सबसे उपयुक्त है। अभी सिर्फ एक पोलिंग बूथ पर होता है मिलान। मौजूदा प्रणाली के मुताबिक विधानसभा चुनाव में एक पोलिंग बूथ पर ईवीएम और वीवीपैट पर्चियों का मिलान होता है। वहीं आम चुनाव में लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले सभी विधानसभा क्षेत्रों की एक एक पोलिंग बूथ पर ईवीएम और वीवीपैट पर्चियों का मिलान होता है। विपक्षी दलों ने दायर की थी याचिका। नायडू के अलावा Sharad Pawar, K C Venugopal, Derek O'Brien, Sharad Yadav, Akhilesh Yadav, Satish Chandra Mishra, M K Stalin, T K Rangarajan, Manoj Kumar Jha, Farooq Abdullah, S S Reddy, Kumar Danish Ali, Ajit Singh, Mohammad Badruddin Ajmal, Jitan Ram Manjhi, professor Ashok Kumar Singh याचिकाकर्ताओं में शामिल थे।
Subscribe करें ग्लोबल चक्र न्यूज़ चैनल को और लेटेस्ट न्यूज अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं।